हाय दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज हम बनाएँगे चिकन करी। न्यू ईयर है, इसीलिए आज हम चिकन करी इजी तरीके से एकदम इंस्टेंट बन जाने वाला। ये है ढेर सारा चिकन तरह तरह की पीसेस है। ये देखिए तरह तरह के पीसेस है, लेग पीस है, सॉलिड है, बहुत सारा चिकन। चलिए इसको बनाते हैं, कैसे बनाते हैं एकदम सिंपल तरीके से। ये प्याज, लहसुन, टमाटर, हरी मिर्च, सूखी लाल मिर्च, अदरक, इसको हम ग्राइंडर में पीस लेंगे, ठीक है। फिर हम इसको सरसों तेल, थोड़ा ज़्यादा सरसों का तेल, चिकन में थोड़ा तेल ज़्यादा लगता है तो सरसों का तेल। इसमें हम तेज़पत्ता और कुटी हुई Garam masala छौंक लगाएँगे, ठीक है। कुटी हुई Garam masala, कुटा नहीं, साबुत नहीं, कुटी हुई डालेंगे। इसको थोड़ा अच्छे से फ्राई होने देंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अभी हमने वो जो पिसी हुई मसाला था उसको हम डाल देंगे। अच्छे से हमने इसको भुनेंगे। मसाला जितना अच्छा भुनेगा चिकन उतना उतना ही टेस्टी बनेगा, ठीक है। ये हमने सारे मसाला डाल दिए हैं। अभी इसको हम अच्छे से भुनेंगे। थोड़ी देर भुनने के बाद हम इसमें कुछ मसाला ऐड करेंगे। हल्दी Haldi powder थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, बहुत सारा चिकन है मेरा, आप क्वांटिटी में कम भी कर सकते हो। और ये नमक, स्वाद अनुसार नमक डालें। फिर ये Dhaniya powder, दो चम्मच Dhaniya powder, दो चम्मच Jeera powder. मेरा क्वांटिटी ज़्यादा है इसीलिए थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ, इसी हिसाब से आप क्वांटिटी कम भी कर सकते हो आपके चिकन के हिसाब से। और स्वाद अनुसार शक्कर, थोड़ा सा शक्कर टेस्ट को बैलेंस करेगा। इसको हम अच्छे से भुनेंगे सारा मसाला। ये हमारा चिकन का मसाला। फिर बाद में हम Chicken masala डालेंगे, अलग सा Chicken masala डालेंगे। इसको हम अच्छे से भून लेंगे, बहुत ही अच्छी तरीके से भूनेंगे।
कढ़ाई छोड़ देगा, तेल तेल निकल आएगा, तभी हम, हमको पता चलेगा मसाला भून गया है अच्छे से। ये देखिए कढ़ाई छोड़ दिया है, मसाला भून गया है। अच्छे से हम मसाला भून लिए हैं। आप भी ज़्यादा हाई फ्लेम में मत, लो मत कीजिएगा, low flame, low to medium. फिर हम ये नमक हल्दी डाल के रखे थे Chicken में। हम दही दही बिल्कुल नहीं, हम दही डाले ही नहीं इसमें। Chicken इतना सा ये हो, नरम होता है, ये ऐसे ही पक जाता है, दही डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ता है। ये देखिए हम हम आज Bina Dahi का Bina Dahi का Chicken बनाएंगे। टमाटर, सिर्फ टमाटर डालेंगे। ये हमने Chicken masala डाल दिए हैं। Chicken डाल के अच्छे से मिला लिए हैं। उसके बाद हम Chicken masala डाले हैं। दो टेबलस्पून भर के डाल दीजिए। मेरा दो किलो दो किलो Chicken है, उसी हिसाब से हमने डाले हैं। और ये आलू बॉयल करके रखे हैं, इसको हम बाद में डालेंगे। बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिए हैं। ये हमने Chicken को ढक के पकाएंगे, ऐसे ही ये बॉयल हो जाएगा, Bina Dahi का बनाएंगे, ठीक है। ढक के पकाइए, ये अपना पानी छोड़ेगा Chicken. ये देखिए अच्छे से भून गया है। दो तीन दो तीन मिनट कर कर के आप इसको ढक के पकाइए। ये देखिए हमने चेक कर रहे हैं, ये देखिए बॉयल हो गया Chicken. ज़्यादा टाइम लगता ही नहीं है, दो एक दो बार आप ढक के पकाइए, फिर देखिए चेक करके वो ऐसे ही पक जाता है। फिर हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो देखिए और अच्छे से बनाइए, बहुत ही इंस्टेंट है। ये हमने ढक दिए हैं ताकि आलू के अंदर सारा मसाला चला जाए अच्छे से। गर्म पानी डालिए, ज़्यादा नहीं। मेरा दो किलो Chicken में मैं दो मग पानी गर्म पानी डाली हूँ। आप अपने Chicken के हिसाब से पानी डालें, ज़्यादा मत डालें। गर्म पानी डालें, टेस्ट ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठंडा पानी से Chicken फिर से जम जाता है, इसीलिए हम गर्म पानी डालेंगे और अच्छे से इसको मिलाएंगे। बहुत ही झटपट बन जाता है chicken curry, बहुत ही झटपट, ज़्यादा टाइम लगता ही नहीं है। मेरा इतना सारा Chicken आधा घंटा, आधा आधा घंटा लगा, ज़्यादा नहीं लगा। थर्टी मिनट, थर्टी से फोर्टी मिनट में मेरा Chicken बन गया। ये देखिए उबाल आ गया है। हमने गर्म पानी डाले थे बोल के बहुत ही जल्दी उबाल आ गया है इसमें।
अच्छे से उबल जाने दीजिए, अच्छे से उबल जाने दीजिए। फिर हम इसमें Garam masala ऐड करेंगे। ये हमने Garam masala ऐड कर दिए और अच्छे से मिला लेंगे। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट। ये Chicken करी हर कोई पसंद करता है। ज़्यादा रिच नहीं है, एकदम लाइट। हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाले ही नहीं, वो जो हम पीसे थे उसी से इसका तीखा बहुत ज़्यादा हो गया। और ढेर सारा धनिया पत्ता, ढेर सारा धनिया पत्ता, बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही स्वादिष्ट, हर कोई पसंद करता है। जितना लाइट बनाओ हर कोई खा सकता है। रिच बनाने से हर कोई खा नहीं पाते हैं, इसलिए मैं आज लाइट Chicken बनाना दिखाया। ये लीजिए बन के तैयार आपका Chicken करी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगले एपिसोड में नया रेसिपी लेके आ जाऊंगी। बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी। एक बार फिर से हैप्पी न्यू ईयर आप सबको मेरी तरफ से। बहुत ही स्वादिष्ट Chicken करी तैयार। अगले एपिसोड में नया रेसिपी लेके आ जाऊंगी। तब तक के लिए बाय।